हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज रीजनिंग की वीडियो में हम देखने वाले हैं रीजनिंग के 100 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि RPF SI CONSTABLE और साथ ही साथ UP POLICE के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पूछे जा चुके हैं। इन 100 क्वेश्चन में मैं रीजनिंग के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाला हूँ। इन 100 क्वेश्चन को मैंने पाँच से छः पार्ट में डिवाइड किया है। ये पार्ट वन है। आगे के सभी पार्ट का नोटिफिकेशन लेने के लिए नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को जल्दी से ऑन कर लीजिए ताकि आपके पास हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके। और एक चीज़ और यहाँ पे मैं बोलूँगा कि आप वीडियो को देखते बहुत सारे बच्चे हैं बट लाइक बहुत कम करते हैं, तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। यही एक चीज़ होती है जिससे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए लगातार वीडियो बनाने के लिए। और बाकी जो इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिए हैं, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। जैसे मैथ की playlist है पूरी, ऑनलाइन टेस्ट की Series है, तो वहाँ से जाके आप वो भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो यहाँ पे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं। राइट आंसर जो भी बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। अंग्रेजी वर्णमाला में आपके दाएं ओर से सातवें अक्षर के बाएं ओर दसवां अक्षर कौन सा होगा। अब पहले मैं आपको इसको एक तरीका बताता हूँ कैसे आप कर सकते हैं बिना किसी ट्रिक के। तो आपको पता होगा ए बी सी डी आप पूरा लिख के कर सकते हैं इसको, ए बी सी डी यानी कि जेड तक आप इसको लिखेंगे। अब यहाँ पे बोला जा रहा है दाएं से सातवें अक्षर, तो दाएं से यानी कि दाएं साइड से सातवां अक्षर कौन सा होगा, जेड की साइड से सातवां अक्षर कौन सा होगा, आपका टी हो जाएगा। और फिर बोला जा रहा है सातवें अक्षर के बाएं और दसवां अक्षर, तो ये हो गया आपका सातवां अक्षर और इसके बाएं और कौन सा हो जाएगा, बाएं और दसवां अक्षर कौन सा हो जाएगा, तो आ, ये हो जाएगा जे, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ मुझे पता चली है कि यहाँ पे जब बोला जाए कि दाएं ओर से सातवां अक्षर या फिर दाएं ओर से कोई भी अक्षर बोला जाए और फिर उसके बाएं ओर बोला जाए, तो इसका मतलब जब दाएं और बाएं दोनों बोला जाए तो दोनों को बस प्लस करना है। यानी कि मैं बोल सकता था यहाँ पे दस, सात और दस को प्लस करके और डायरेक्ट ही मैं दाएं ओर से सत्रहवां काउंट कर सकता था और ये आपका राइट आंसर हो जाता, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, जब भी बोला जाए कि दाएं ओर से, दाएं ओर से सातवें या फिर किसी भी अक्षर के बाएं ओर, जब दाएं और बाएं दोनों क्वेश्चन में मिल जाए तो दोनों को प्लस कर दीजिए, यानी कि सात प्लस दस, और जो पहले लिखा होगा यानी कि दाएं लिखा है तो दाएं ओर से सत्रह काउंट कर लीजिए। अगर यहाँ पे पहले बाएं लिखा होता तो इसको बाएं ओर से सत्रह काउंट कर लेना था, वही आपका राइट आंसर हो जाता। तो पूरा का पूरा आपको ए बी सी डी लिखने की ज़रूरत नहीं है। और ये भी आपको पे डिपेंड करता है, अगर आपको सारे अल्फ़ाबेट के नंबर्स पता हैं तो यहाँ पे आप इसमें एक वर्ड भी नहीं लिखने वाले और आंसर बता देंगे। I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन के सॉल्यूशन इस Pdf में ही है, तो इस Pdf को भी डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है, देखिए अगर आपको पहले वाला समझ में नहीं आया तो ये वाला समझ में आ जाएगा, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए।
यदि उपरोक्त अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो आपके दाएं ओर से दसवें अक्षर के बाएं ओर सातवां अक्षर कौन सा होगा। अर्धांश मीन्स यहाँ पे आधे, यानी कि जो पहले, यदि उपरोक्त अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश यानी कि पहले तेरह को उल्टा लिख दिया जाए, यानी कि ए से एम तक को उल्टा लिख दिया जाए, ठीक है, ए से एम तक थर्टीन होते हैं, फर्स्ट ये थर्टीन है और अगले आपके थर्टीन हो जाएंगे, टोटल ट्वेंटी सिक्स होते हैं। तो यहाँ पे एम से उल्टा लिखना है, यानी कि ए से एम लिखा जाता है, एम से उल्टा करके ए तक लिखना है। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, इसका ये सॉल्यूशन है क्वेश्चन नंबर टू का। देखिए जो ए से एम तक है ये उल्टे लिखने हैं। उल्टे लिखने के बाद में नेक्स्ट लाइन में क्या बोला जा रहा है, बाकी के वैसे लिखना है, N O P Q R S T U V W X Y Z, वो वैसे ही लिखना है। नेक्स्ट फिर लाइन में क्या बोला जा रहा है, इतना आपकी समझ में आ गया ना। तो आपके दाएं ओर से दसवें अक्षर के बाएं ओर सातवां अक्षर कौन सा होगा। अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में मैंने बताया आपको कि दाएं ओर से दसवें अक्षर का बाएं ओर, यानी कि दाएं और बाएं दोनों आए हैं तो दोनों को प्लस कर दीजिए, दस और सात कितना हो जाएगा सत्रह। तो सत्रह आप किधर से काउंट करेंगे, दाएं ओर से, जिधर से स्टार्टिंग होती है वहां से काउंट करना है। तो आपके दाएं ओर से दसवें अक्षर के बाएं और सातवां अक्षर कौन सा होगा, तो ये सत्रह, दस और सात सत्रह प्लस करके दाएं ओर से काउंट कर लीजिए। तो दाएं ओर कौन सी होती है, ये वाली होती है भाई, ठीक है। यहाँ तो यहाँ से काउंट करेंगे तो सीधा सीधा मैं आपको बता सकता हूँ कि आपका डी हो जाएगा, ठीक है। बट एक बार काउंट कर लेते हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen, तो डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अगर समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ बता दीजिएगा, क्योंकि अभी और आगे भी क्वेश्चंस लेकर आऊँगा उसमें कवर करा दूंगा, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था, ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे लिख भी दी हैं ताकि जब आप Pdf को पढ़ें आपको समझ में भी आ जाए। जब भी आपके दाएं और बाएं की बात की जाती है तो एक्स और वाई मैंने बोला दोनों को प्लस करिए और ये सत्रह काउंट कर लीजिए दाएं ओर से, ठीक है भाई, समझ में तो आ ही गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है सीरीज से। देखिए हर एक टाइप का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे तीसरे का राइट आंसर बताइए क्वेश्चन का क्या रहेगा। यहाँ पे लिखा है seven fifteen thirty two sixty seven और यहाँ पे मिसिंग है ये बताना है आपको, और टू एट्टी वन। सीरीज कैसी है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, यानी कि बढ़ते क्रम में है। बढ़ते क्रम में क्या चलते हैं, तो मल्टीप्लाई चलेगी या प्लस चलेगा। डिफरेंस हमने चेक किया, सभी का डिफरेंस सेम नहीं है। इसका मतलब देखिए अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सेवन को फिफ्टीन बनाने की तो कैसे कैसे बन सकता है। सेवन की मल्टीप्लाई टू में की कितना हो जाएगा फोर्टीन, और फोर्टीन में प्लस वन कर देंगे फिफ्टीन। इस तरीके से कुछ यहाँ पे सीरीज चल रही है। फिफ्टीन से थर्टी टू कैसे बनेगा, फिफ्टीन की मल्टीप्लाई की टू में यानी कि थर्टी और प्लस टू कर दिया, यानी कि मल्टीप्लाई की जा रही है जिस नंबर की आ, उसमें मतलब टू की मल्टीप्लाई की जा रही है टू प्लस कर दिया। फिफ्टीन में मल्टीप्लाई की जाएगी थ्री की प्लस थ्री, सॉरी टू कर देंगे, मल्टी थ्री कर देंगे सॉरी, मल्टीप्लाई तो टू की चलेगी क्योंकि पहले में भी मल्टीप्लाई टू की हुई है, दूसरे में भी मल्टीप्लाई टू की होगी, तीसरे में भी मल्टीप्लाई टू की ही होगी, thirty two multiply two plus three हो जाएगा।
ठीक है। बट जो प्लस हो रहा है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, पहले वन हुआ, फिर टू हुआ, फिर थ्री हुआ। अब नेक्स्ट सिक्सटी सेवन में हम मल्टीप्लाई करेंगे टू की और प्लस कर देंगे फोर, तो यहाँ पे sixty seven multiply two plus four कितना हो जाएगा वन थर्टी एट, तो यहाँ पे आपका वन थर्टी एट आ जाएगा। तो आपका राइट आंसर निकल के आ चुका है वन थर्टी एट। और यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे वन थर्टी एट इंटू टू और प्लस आपका कितना हो जाएगा फाइव, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा टू एट्टी वन। तो आप देख लीजिएगा करके टू एट्टी वन ही आ रहा है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, क्योंकि देखिए सीधा सीधा सा कॉन्सेप्ट है भाई। सेवन की मल्टीप्लाई टू में की गई प्लस वन कर दिया गया, सेवन की मल्टीप्लाई टू में की गई प्लस टू कर दिया गया, सॉरी फिफ्टीन की मल्टीप्लाई, ठीक है। फिर यहाँ पे फिफ्टीन की मल्टीप्लाई टू में की गई प्लस थ्री कर दिया गया, फिर आपका थर्टी टू की मल्टीप्लाई टू में की गई प्लस फोर कर दिया गया। तो इस तरीके से ये सीरीज बनती हुई जा रही है, तो समझ में तो आपके आ गई होगी। तो इस टाइप की सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, एग्जाम में पूछ ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए ट्राई करके बहुत ही आसान है, आप आंसर इसका बिल्कुल लगा सकते हैं। यहाँ पे चल रहा है स्क्वायर माइनस वन, तो इस तरीके से चलेगा, जैसे टू का स्क्वायर आपने किया तो कितना आएगा फोर माइनस वन कर दिया तो कितना हो जाएगा थ्री, ठीक है। फिर यहाँ पे थ्री को छोड़ के फोर का स्क्वायर किया गया, चार चौक सोलह माइनस वन तो पंद्रह आ जाएगा। यहाँ पे फिर आपका पाँच को छोड़ के छः का स्क्वायर किया गया, छः चौक छत्तीस माइनस वन तो आपका पैंतीस हो जाएगा। फिर यहाँ पे सात को छोड़ के आठ का स्क्वायर किया गया, आठ अठी चौंसठ माइनस वन तो आपका कितना सिक्सटी थ्री हो जाएगा, तिरसठ। फिर नेक्स्ट आपका किया जाएगा यहाँ पे दस का स्क्वायर और दस का स्क्वायर आपका सौ और माइनस वन कर दिया जाएगा आपका नाइन्टी नाइन। तो आपकी समझ में आ गया, टू का किया गया, थ्री को छोड़ के फोर का, फाइव को छोड़ के सिक्स का, सेवन को छोड़ के एट का, नाइन को छोड़ के दस का, और यहाँ पे ग्यारह को छोड़ के बारह का किया जाएगा। और बारह का यहाँ पे स्क्वायर कितना होता है एक सौ चवालीस, और एक सौ चवालीस में से माइनस वन कर देंगे आपका कितना हो जाएगा वन फोर्टी थ्री, तो one forty three is the right answer. I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका कुछ इस तरीके से, यदि प्लस का अर्थ मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का अर्थ माइनस और डिवाइड का अर्थ प्लस, माइनस का अर्थ डिवाइड हो तो एक सौ पिचहत्तर माइनस पच्चीस डिवाइड पाँच प्लस बीस मल्टीप्लाई तीन प्लस दस का मान क्या होगा। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है, कैसे करना है। सबसे पहले तो सबके साइन चेंज करने हैं जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला गया है। प्लस को क्या बोला गया है मल्टीप्लाई, तो जहाँ पे भी प्लस है वहाँ पे मल्टीप्लाई रख दीजिए। फिर मल्टीप्लाई को माइनस, जहाँ पे भी मल्टीप्लाई है वहाँ पे माइनस रख दीजिए। उसके बाद डिवाइड को प्लस, तो जहाँ पे भी डिवाइड है वहाँ पे प्लस रख दीजिए। उसके बाद माइनस का अर्थ डिवाइड है तो जहाँ पे भी माइनस है वहाँ पे डिवाइड रख दीजिए, और ये आपका पूरी की पूरी इक्वेशन बन जाएगी। ठीक है, जहाँ पे प्लस है वहाँ पे माइनस रखना है आपको, सॉरी डिवाइड का अर्थ माइनस है तो डिवाइड का जहाँ पे भी है वहाँ पे आपका माइनस रखना है। तो ये आपको करना है, मतलब उल्टे ही सारे साइन आपने चेंज कर लिए। उसके बाद बोर्ड मास का रूल आपको अप्लाई करना है, कैसे कैसे सोल्व करते हैं यहाँ पे नीचे मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये सारे साइन चेंज करने के बाद में आपकी इक्वेशन क्या बन जाएगी, इससे इक्वेशन ये बन जाएगी। ठीक है, अब इसको सोल्व कैसे करेंगे भाई, बोर्ड मास का रूल हमें क्या कहता है, सबसे पहले जितने भी आपके ब्रैकेट हैं उनको सोल्व कर लिए, फिर उसके बाद ऑफ वाली मल्टीप्लाई, फिर डिवाइड, फिर आ, मल्टीप्लाई, देखिए ऑफ वाली मल्टीप्लाई पहले होती है डिवाइड से भी, बट ऑफ वाली मल्टीप्लाई यहाँ पे कहीं नहीं है, तो इसका मतलब इसके बाद डिवाइड होगा। डिवाइड के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले डिवाइड करेंगे इसको, तो सात बार जाएगा, डिवाइड और कहीं पे नहीं है तो उसके बाद आपकी होती है मल्टीप्लाई, तो पाँच के बीच में करेंगे तो ये आपका हंड्रेड हो जाएगा, मल्टीप्लाई आपकी हो गई, ठीक है, यहाँ पे भी है मल्टीप्लाई तो इसको भी मल्टीप्लाई कर लेंगे। इसके बाद आपका प्लस होता है और सबसे बाद में आपका माइनस होता है, तो प्लस यहाँ पे सात और हंड्रेड को करेंगे एक सौ सात और ये तीस माइनस कर देंगे तो आपका सेवेंटी सेवन, तो सेवेंटी सेवन आपका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन बिल्कुल भी हार्ड नहीं होता है, बस थोड़ा सा ध्यान से करने की ज़रूरत होती है, क्वेश्चन का आंसर बहुत ही जल्दी और आ ही जाता है, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर एट आपका है डायरेक्शन से, तो डायरेक्शन का क्वेश्चन भी देख लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। यहाँ पे है कि अजय 12 मीटर उत्तर दिशा की ओर चलता है, तो सबसे पहले अजय को 12 किलोमीटर उत्तर की ओर चला दीजिए। उत्तर की डायरेक्शन ये होती है तो 12 किलोमीटर जहाँ तक भी चलेगा ये कहीं से भी, मतलब किसी भी पॉइंट से 12 किलोमीटर चल देगा। वहाँ से दक्षिण की ओर 8 किलोमीटर चलता है, यानी कि जब ये यहाँ पे आ चुका होगा फिर दोबारा से दक्षिण की ओर 8 किलोमीटर आएगा। देखिए इसी फिगर से हम समझेंगे क्योंकि ये मैंने सॉल्यूशन आपको पहले से प्रोवाइड करा दिया, बट समझेंगे भी इससे। यहाँ पे बोला जा रहा है किसी भी यहाँ से पॉइंट से उत्तर की ओर 12 किलोमीटर गया, फिर वापस 8 किलोमीटर जब दक्षिण की ओर आएगा, देखिए उत्तर ये होता है, उत्तर नीचे वाला दक्षिण होता है, तो फिर वापस ये उसी लाइन पे 8 किलोमीटर वापस आ जाएगा। ये पूरी की पूरी 12 थी और कहीं बीच में इसकी 8 हो जाएगी, ठीक है, बीच से मतलब थोड़ा सा आगे हो जाएगी, यहाँ पे 8 हो गई तो ये 8 यहाँ तक आ चुका है। 8 किलोमीटर आने के बाद में फिर कुछ बोला जा रहा है, इसके बाद 3 मीटर पूर्व दिशा की ओर चलता है, तो इसके बाद वो जब 3 मीटर पूर्व की ओर चलेगा तो यहाँ से देखिए 3 मीटर पूर्व, पूर्व की डायरेक्शन ये होती है, तो 3 मीटर पूर्व ये यहाँ पे आ चुका है। तो इसने देखिए चलना यहाँ से स्टार्ट किया था, यहाँ से 12 किलोमीटर गया, फिर 8 आया, फिर यहाँ पे आ चुका है। एक एक पॉइंट को ध्यान रखिएगा क्योंकि यही है इंपॉर्टेंट पॉइंट, जहाँ पे एक भी गलत हो गया तो सारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। चलता है, वह अपने चलने के बिंदु से कितना दूर एवं किस दिशा में है। अब ये बताना है कि वो कितनी दूर है और किस दिशा में है। अब दूरी आप ये नहीं नापेंगे कि यहाँ से चलेगा, ये गलती मत करना कि ये यहाँ से यहाँ तक कितना गया, फिर यहाँ से यहाँ तक आया और यहाँ से यहाँ तक, ये दूरी नहीं होती है। दूरी होती है कि अब वो यहाँ पे है, यहाँ से वो चला था तो कितनी दूरी है, ये वाली आपको निकालनी है। तो देखिए ये क्या बन गया, एक ट्रायंगल बन गया, और यहाँ पे जिसमें आपको ये भी पता है, ये भी पता है। कैसे पता है ये देखिए, ये वाली पता है क्योंकि ये डिस्टेंस कितनी है, 3 मीटर की है। यहाँ पूरी 12 की थी और ये वाली 12 में से अगर 8 माइनस कर दूँ तो 4 बचेगा, तो ये 4 मीटर की ये हो जाएगी। तो आपको ये वाली भी पता है, ये वाली भी पता है, ये निकालनी है, बस पाइथागोरस लगा दीजिए, आपका राइट आंसर आ जाएगा। और ये दिशा कौन सी हो जाएगी, उत्तर पूर्व हो जाएगी। सीधा सीधा आपको नजर आ रहा है, अगर एक लाइन में यहाँ पे खींच दूँ तो ये कौन सी होती है भाई, ये पूर्व है ये आपकी हो जाएगी दक्षिण, तो और ये हो जाएगी आपकी उत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अगर देखा जाए, हाँ एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जहाँ से चलता है वो चलने का पॉइंट कौन सा होता है, वो बीच वाला होता है। तो ये लाइन आपकी यहाँ पे ड्रॉ होगी। तो यहाँ पे देखिए, अब जब वो यहाँ से चलेगा तो ये यहाँ से यहाँ तक गया, फिर बीच में आया और फिर वापस यहाँ बीच में है, यानी कि उत्तर और पूर्व की ओर ये है, तो इसका मतलब ये यहाँ पे हो जाएगा। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, जब भी कोई चलना स्टार्ट करता है तो वो किस पॉइंट से चलता है, जैसे हमारी चार दिशाएं ये होती हैं, तो वो चलना जो स्टार्ट करता है वो इस पॉइंट से करता है, बीच से। तो ये सबसे पहले 12 किलोमीटर उत्तर की ओर गया था, तो इस पॉइंट से गया था, ना कि इधर इधर उधर कहीं से। तो यहाँ से 12 किलोमीटर गया, फिर 8 आया, फिर यहाँ पे पूर्व की ओर मुड़ा 3 मीटर। अब ये पूछा जा रहा है किस दिशा में है, तो एग्जैक्ट हमें ये तो नहीं पता ना कि ये पूरी पूर्व दिशा में यहीं तक ही गया है, तो ये कहीं ना कहीं बीच में ऐसे गया है, तो अब बीच में कहीं पे है, तो ये कौन सी दिशा हो जाएगी आपकी, उत्तर पूर्वी हो जाएगी। तो दिशा में पता चल गई, बस आपको पता है दोनों साइड की, ये 3 है ये 4 है, तो बस पाइथागोरस लगा दीजिए, दोनों का स्क्वायर करिए, रूट करिए और आपका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 25, और इसको रूट करेंगे तो कितना हो जाएगा 5, तो आपका 5 मीटर की हो जाएगी, यानी कि अभी वो आप जहाँ से चलना स्टार्ट किया था वो 5 मीटर की दूरी पर है। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भाई एक क्वेश्चन देख लेते हैं सिटिंग अरेंजमेंट का भी, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका देखिए RPF में भी पूछा जा रहा है, एसआई और CONSTABLE में, और ये UP POLICE में भी पूछा गया था अभी जो लास्ट एग्जाम हुआ था आपका, तो आगे भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान से देखते हैं इसको। छह सहेलियां एक वृत्ताकार पथ पर बैठकर केंद्र की ओर मुंह करके बातें कर रही हैं। सुशीला, सुधा और पुष्पा के मध्य नहीं बैठी हैं। तो यहाँ पे छह सहेलियां हैं जो एक वृत्ताकार जो पथ है उस पे बैठी है, यानी कि एक गोले में बैठी है। तो यहाँ पे आपको बताना है सभी का मुंह एक दूसरे के मतलब अंदर को है तो एक दूसरे की तरफ को है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ये किस तरीके से बैठी है। बैठने का क्रम दे रखा है, सुशीला जो है वो सुधा और पुष्पा के मध्य नहीं बैठी है, यानी कि जो सुशीला है वो सुधा और पुष्पा के बीच में नहीं बैठी है। तो एक चीज़ कंडीशन आपकी क्लियर हो गई। तो यहाँ पे जहाँ पे भी इन दोनों को बैठाया जाएगा उसके बीच में सुशीला नहीं आएगी। दूसरी लाइन में बोला जा रहा है पूनम पुष्पा की पड़ोसी है। तो अब थोड़ा चलते हैं क्वेश्चन पे यहाँ पे, ठीक है। ये हमने एक गोला बनाया जिसमें यहाँ पे बोला गया था जो पुष्पा है, सॉरी सुशीला जो है वो पुष्पा और सुधा के बीच में नहीं है। तो यहाँ पे हम सुशीला को कहीं पे भी बैठा देते हैं, बट ध्यान ये रखेंगे पुष्पा और सुधा के बीच में नहीं बैठाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में क्या बोला गया था, पूनम पुष्पा की पड़ोसी है। तो हम क्या करेंगे, पुष्पा को हमने अगर यहाँ पे बैठा दिया, ठीक है, सुशीला को यहाँ पे बैठाया, पुष्पा को यहाँ पे बैठाया, तो पूनम उसकी पड़ोसन है। तो पड़ोसन यहाँ पे भी हो सकती है भाई, यहाँ पे भी। तो अभी पूनम का जो स्थान है वो कंफर्म नहीं है कि वो इधर आएगा इधर आएगा, तो मैं दोनों साइड में ही अभी पूनम को बैठा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे इस साइड में भी पूनम हो सकती है और इस साइड में भी हो सकती है। चलिए फिर नेक्स्ट लाइन में बोला जा रहा है और रिंकी की ठीक बाएं, बाएं बैठी है। अब यहाँ पे बताया गया है जो पुष्पा है वो पूनम की पड़ोसन है और पूनम जो है सॉरी पुष्पा की पड़ोसी है और रिंकी के ठीक बाएं ओर बैठी है। अगर ये यहाँ पे बैठे, अगर पूनम यहाँ पे बैठे तो रिंकी यहाँ पे बैठे तो पूनम इसके ठीक बाएं ओर हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको बैठा दिया अभी, और बाकी की आगे कंडीशन देखते हैं क्या लिखा है। बाईं ओर बैठी है पिंकी सुशीला के दाएं दूसरे स्थान पर बैठी है। पिंकी जो है सुशीला के दाएं दूसरे स्थान पर बैठी है। तो पिंकी जहाँ पे भी बैठी होगी, देखिए पिंकी यहाँ पे है, सुशीला के दाएं दूसरे स्थान पर बैठी है। तो सुशीला को हमने यहाँ पे बैठाया था, एक ये छोड़ के और एक ये यहाँ पे आ जाएगा, तो ये इसके दूसरे ओर बैठी है। अगर पिंकी यहाँ पे बैठी है दाईं ओर तो पूनम का स्थान ये कंफर्म हो चुका है। अगर पूनम का स्थान ये कंफर्म है तो रिंकी इसके बाईं ओर बैठी है, यानी कि पिंकी जो है सॉरी पूनम जो है रिंकी के बाईं ओर बैठी है, तो ये भी इस स्थान कंफर्म हो चुका है। तो इसका स्थान कंफर्म हो गया, ये भी कंफर्म हो गया, ये भी कंफर्म हो गया, ये भी कंफर्म हो गया। अभी पुष्पा और सुधा बची हुई है, ये भी कंफर्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है पिंकी सुशीला के दाएं दूसरे स्थान पर बैठी है। पिंकी जो है सुशीला के दाएं दूसरे स्थान पर बैठी है, यानी कि पिंकी आपका सुशीला के दाएं दूसरे स्थान पर, ये तो आपका हो ही गया है, ये तो आपका हो ही गया है, दूसरे स्थान पर बैठी है। रिंकी के ठीक सामने पिंकी बैठी है, तो रिंकी के जो ठीक सामने पिंकी बैठी है तो रिंकी के ठीक सामने पिंकी भी हो गई है। भाई पुष्पा का स्थान पहले ही मैंने कंफर्म कर दिया था, बची सुधा, तो सुधा आपका एक ही स्थान बचता है, तो ये यहाँ पे आ जाएगा। सबसे पहले इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं जितनी भी ये यहाँ पे सहेलियाँ बताई जाती हैं, ठीक है। तो इन सभी का स्थान कंफर्म हो गया। अब क्वेश्चन पे चलते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो भाई पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है, रिंकी के तुरंत दाएं ओ दाएं कौन बैठी है? तो रिंकी के तुरंत दाएं कौन बैठी है? देखिए रिंकी कहाँ पे बैठी है भाई आपकी, ये यहाँ पे है, और तुरंत दाएं और सुशीला है, तो आपका राइट आंसर सुशीला हो जाएगा। तो एक बार बस ये जो डायग्राम होता है ये बनना होता है, उसके बाद जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत ही आसानी से हो जाते हैं। तो आपका सुशीला हो गया पहले का। दूसरा है सुधा के ठीक सामने कौन बैठी है? तो सुधा देखिए कहाँ पे बैठी है, सुधा आपके यहाँ पे है और ठीक सामने आपकी कौन हो जाएगी, पूनम हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर पूनम हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपका पुष्पा किन दो लड़कियों के ठीक मध्य में बैठी है? पुष्पा देखिए किन दो के बीच में बैठी है, पिंकी और पूनम, यानी कि पूनम और पिंकी के बीच में है। तो यहाँ पे भी आप लगा सकते हैं पिंकी और पूनम या पूनम और पिंकी, पूनम और पिंकी यहाँ पे हो जाएगा। तो ये राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन बी। फिर फोर है आपका, निम्न में से कौन सी लड़की सुधा के पास बैठी है? तो सुधा के पास कौन सी लड़की बैठी है? देखिए सुधा अगर देखा जाए यहाँ पे बैठी है तो ये इसके भी पास है सुशीला और पिंकी भी। देखिए ऑप्शन में कुछ आपको दे रखा होगा, तो यहाँ पे देखिए सुधा का तो नाम नहीं दे रखा है, इसका मतलब पिंकी राइट आंसर हो जाएगा। तो फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट है आपका, ये इस तरीके से एक वेन डायग्राम दे रखा है जिसमें यहाँ पे मराठी, अंग्रेजी, हिंदी के कुछ जो भाषाएँ हैं, भाषाएँ दे रखी हैं और व्यक्ति दे रखे हैं कौन कितनी भाषाएँ बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चंस पूछे गए हैं कुछ, ये पहला क्वेश्चन है देखिए इसका, और ये हमें इस वेन डायग्राम को देखते हुए आंसर देना है। यहाँ पे बोला जा रहा है आरेखा में एक हज़ार व्यक्तियों के उनकी अंग्रेजी, हिंदी और मराठी की जानकारी के संबंध में एक नमूना सर्वेक्षण को दर्शाया गया है, कितने लोग सभी भाषाएं जानते हैं। यहाँ पे बताना है इनमें से कितने लोग हैं, ये पूरे एक हज़ार हैं, ये सारे के सारे मिला के एक हज़ार हैं, तो इनमें से बताना है कितने लोग सभी भाषाएं जानते हैं, यानी कि हिंदी, अंग्रेजी, मराठी सारी जानते हैं। तो अगर मैं देखूं यहाँ पे केवल ये एक सौ पिचहत्तर मेरे को नज़र आ रहे हैं, क्योंकि ये अंग्रेजी में भी है, मराठी में भी है और हिंदी में भी है, बाकी और कोई सा भी आपको नज़र नहीं आएगा कि ये तीनों में एक दूसरे को रिलेट करके दिखा रहा हो। तो एक सौ पिचहत्तर आपका राइट आंसर हो जाएगा, पहले का तो एक सौ पिचहत्तर हो गया भाई। फिर दूसरे में बोला जा रहा है आरक्षण में एक हज़ार व्यक्तियों के उनकी अंग्रेजी, हिंदी, मराठी की जानकारी के संबंध में एक नमूना सर्वेक्षण को दर्शाया गया है, एक सौ पाँच व्यक्ति कितनी भाषाएं जानते हैं। तो यहाँ पे 105 व्यक्ति कितनी भाषा जानती है आपको बताना है। तो देखिए 105 किस किस में है, मराठी में भी है, अंग्रेजी में भी है, बाकी तो किसी में नहीं है, तो मराठी और अंग्रेजी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन आपको ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं लगा होगा, तो मराठी और अंग्रेजी आपका हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन हार्ड नहीं था, बट ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, थोड़ा सा लेंथी लगते हैं, बहुत सारी यहाँ पे इसमें डिटेल दे दी जाती है जिसको देख करके बहुत सारे बच्चे इसको स्किप कर देते हैं कि इतने लंबे क्वेश्चन को कौन रीड करके आंसर देगा। बट आपने देखा होगा बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है, टाइम नहीं लगता है, क्वेश्चन को ट्राई जरूर कर ले करें इस टाइप के भी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन को भी ट्राई करिए और इसका राइट आंसर क्या रहेगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यहाँ पे बताना है कि यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी। तो यहाँ पे देखिए ये भी बड़ी लिखा है, ये भी बड़ा लिखा है, इन दोनों से इन दोनों से यहाँ पे भी कुछ ना कुछ बड़ा ही आएगा। बट इसका रीज़न क्या है बड़े होने का, इसका रीज़न ये है कि इन दोनों के कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन बन के मल्टीप्लाई होके या स्क्वायर होके ही कुछ ना कुछ बना होगा, ठीक है, क्योंकि संख्या बड़ी है। तो अब क्या क्या बन सकते हैं कारण, भाई पाँच की पाँच में करेंगे, पाँच पंजे पच्चीस, और पच्चीस की अगर मैं पाँच में कर दूँ तो एक सौ पच्चीस, तो इसका मतलब यहाँ पे राइट आंसर एक सौ पच्चीस इस तरीके से आया है, यानी कि फाइव की मल्टीप्लाई फाइव मल्टीप्लाई फाइव से कर दी जाए तो यहाँ पे आपका ये हो जाएगा, यानी कि तीन बार मल्टीप्लाई की जाए, सॉरी, तो यहाँ पे आपका ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस। वैसे यहाँ पे चार की मल्टीप्लाई चार में की जाए, चार चौक सोलह, और सोलह की मल्टीप्लाई अगर मैं पाँच में कर दूँ तो अस्सी हो जाएगा। तो यहाँ पे बिल्कुल ऐसे ही किया जा रहा है, यहाँ पे भी आपको यही करना है, तीन तिया नौ और मल्टीप्लाई नौ की पाँच में कर दूँ तो कितना हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव, तो forty five is the right answer, यानी कि option D is the right answer. तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। इसी टाइप के क्वेश्चंस बहुत सारे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक पुरुष ने अपने पुत्र की तस्वीर की ओर इंगित करते हुए एक औरत से कहा उसकी माँ। तो देखिए यहाँ पे पुरुष ये है और ये पुत्र की तस्वीर है, इस पुरुष के पुत्र की तस्वीर है। तो इसकी माँ यहाँ पे बोला जा रहा है उसकी माँ, यानी कि इस पुत्र की, इसके पुत्र की माँ, तो इसकी पुत्र की माँ इसकी क्या हो जाएगी, ये औरत हो जाएगी, मतलब ये इसकी वाइफ हो जाएगी। तो ये आपका यहाँ तक तो बिल्कुल कंडीशन क्लियर है। तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री है, तो उसकी माँ की आ, उस एक औरत की ओर इशारा, मतलब एक अपने पुत्र की ओर इशारा करते हुए कहता है कि औरत इससे कहता है, एक औरत से कहता है उसकी माँ तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री है, तो उसकी माँ की इकलौती पुत्री यानी कि ये इसकी औरत की माँ हो जाएगी। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है बताएं कि उस औरत की उस पुरुष से क्या संबंध है, तो ये उस पति हो जाएगा इसका, यानी कि ये इसका पति हो जाएगा और ये इसकी पत्नी हो जाएगी। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है बताएं औरत उस पुरुष से क्या संबंध रखती है, यानी क्या संबंधित है, तो ये इसकी पत्नी हो जाएगी। भाई दोस्तों सीधी सीधी सी कंडीशन दे रखी है ना, यहाँ पे बोला जा रहा है एक पुरुष एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए एक औरत से कहता है कि इसकी माँ, तो इस पुत्र की जो माँ रहेगी वो इसकी वाइफ हो जाएगी ना, ठीक है, कि एक उस तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री है, उसकी माँ तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री है, तो इसकी माँ क्या हो जाएगी, इस औरत की माँ, ये इसकी नानी हो जाएगी, ये इसकी मम्मी हो जाएगी यानी कि इस औरत की, और ये इसका बेटा हो जाएगा, और ये अगर इनका ये बेटा है और ये इसका पुत्र है तो ये इसकी वाइफ हो जाएगी। तो ये क्या औरत इस पुरुष से किस क्या संबंध रखती है, ये आपका औरत हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कथन निष्कर्ष है, और उसमें बोला जा रहा है कि कुछ फूल शीशे हैं और कुछ शीशे हैंडल हैं, सभी हैंडल झाड़ियाँ हैं, छड़ियाँ हैं सॉरी। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले एक वेन डायग्राम बना लेते हैं। ठीक है, कुछ फूल शीशे हैं, तो यहाँ पे देखिए फूल आपने बनाया और ये हल्का सा कट लगा के कुछ फूल शीशे बना लिए। ठीक है, तो इसके बाद क्या बोला जा रहा है, कुछ फूल शीशे हैं, फिर बोला जा रहा है सभी हैंडल छड़ियाँ हैं, तो आपका जो है शीशे, उसके बाद यार ये भी तो बोला गया है ना, कुछ शीशे हैंडल हैं, तो आपका ये भी बनाया जाएगा। शीशे में कुछ हल्का सा ये इस तरीके से लगा के पहले फूल, कुछ शीशे, कुछ शीशे हैंडल, और फिर सभी हैंडल छड़ियाँ हैं, तो ये आपका बनाया जाएगा। ठीक है, तो वेन डायग्राम तो कुछ आपका ये बन के ये तैयार हो जाएगा। देखिए वेन डायग्राम आप सभी बनाना सीख ही गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जो निष्कर्ष होते हैं उसमें थोड़ा सा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत होती है, समझने की ज़रूरत होती है। यहाँ पे बोला जाए कुछ छड़ियाँ शीशे हैं, तो कुछ छड़ियाँ शीशे हैं, देखिए छड़ियाँ और शीशे के बीच में रिलेशन है, तो बिल्कुल सही है, ये आपका राइट हो जाएगा, पहले वाला राइट हो जाएगा। तो कुछ जो छड़ियाँ हैं आपका शीशे हो सकती हैं। कुछ हैंडल फूल हैं, तो हैंडल और फूल के बीच में देखिए कुछ रिलेशन है, तो हैंडल यहाँ पे है, फूल यहाँ पे है, तो इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है, तो ये नहीं हो सकता है। तो दूसरे वाले को हम क्या करेंगे, हटा देंगे। तीसरे वाला, कुछ छड़ियाँ फूल हैं, तो कुछ छड़ियाँ फूल हैं, देखिए छड़ियाँ और फूल के बीच में भी कोई रिलेशन नहीं है, तो ये भी नहीं हो सकता है। अगर यहाँ पे ये बोला जाता कि कुछ फूल छड़ियाँ हो सकते हैं, तो हो सकने वाली कंडीशन को हम राइट कर सकते थे, बट यहाँ पे जो सीधा सीधा बोला जा रहा है कुछ छड़ियाँ फूल हैं, तो ये नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ओनली वन राइट रहेगा। तो निष्कर्ष आपका क्या रहेगा, पहले वाला राइट। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका, अच्छी पुस्तक भले ही महंगी हो बिकती हैं। तो यहाँ पे पूर्व धारणाएं क्या क्या हैं इसको देख लेते हैं। कुछ पुस्तकें दूसरी पुस्तकों से अच्छी हैं, तो बिल्कुल यही यहाँ पे बोला जा रहा है कि अच्छी पुस्तकें भले ही महंगी हो बिकती हैं, तो इसका मतलब कुछ पुस्तकें दूसरी पुस्तकों से अच्छी हैं, तो पहले वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरे वाला है अधिकांश पुस्तकें महंगी है, तो ये कहना यहाँ पे गलत होगा कि यहाँ अधिकांश पुस्तकें महंगी है, कम पुस्तकें महंगी है, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ क्लियर नहीं की गई है कि अधिकांश पुस्तकें महंगी है। बस यहाँ पे ये बताया कि अच्छी पुस्तकें भले ही महंगी हो पर बिकती हैं, तो इसका मतलब दूसरे वाला का कोई भी रिलेशन नहीं है कथन से, तो पहला राइट रहेगा, दूसरे वाला रॉन्ग हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा।